तो भोले भंडारी, आज दिनांक 15 अगस्त 2020 सुबह के कोई पौने पाँच बजे हैं। टू डेज डिवाइन मैसेज, आज हमको परमात्मा का यही संदेश मिला। उसने कहा, मंगल मंगल, जरा सुन, इस संदेश को पहुँचा। एक नंबर, इन अट्ठास कर, करते उल्टे दिमाग वाले हुक्मरानों का नाश हो जाएगा, नाश हो जा, जो अपने सेवकों को ही गर्मी में सड़कों पर हजारों किलोमीटर के सफ़र पर भूख प्यास से तड़फा तड़फा कर मार डालते हैं। इन ऊंच नीच ऊंच नीचता, असमानता, छुआछूत करने और फैलाने वाले और निरीह जीवों का मार कर खाने वालों का भी भयानक अंजाम होगा। दो नंबर हो गया। तीसरा नंबर देखो, इस अरुण सारण के सब दुख दूर हो जाएं। ये अरुण सारण कोई हमारा मंगल का प्रेमी है, इसलिए वो हमारे प्रेमी का भी प्रेमी है। हमारा प्रेमी कौन? वह उसने जिसने ये सब कहा। ये आज का संदेश है, इसको दोबारा सुन लो। पहले उसने ये देख लो कि ये किन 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 के लिए कहा गया है। ये देखिए, ये ट्रायंगल श्री यंत्र का हिस्सा, इसमें तीन हिस्से हैं, ए बी सी। वह उसने जो यहाँ पर बोले गए हैं, बी मैं कौन मंगल, सी कौन वे इन और दुनिया के बार बाकी लोग। ए को हम और दोबारा अच्छी तरह बोल देते हैं, लिख दे लिख दिया। ए वह उसने कौन है? वह परमात्मा है, देवदूत है, एलियन है, कोई आत्मा है। मान लो आप विश्वास नहीं करते तो कोई भ्रम भी है, यही समझते हूँ कहीं इसकी कल्पना है, कोई सुप्रीम है या कोई और है। वह इसके लिए स्टैंड हुआ है।
अब भाई इसके बारे में तुम क्लियर क्यों नहीं बताते? अरे भाई उसके बारे में हम क्या क्लियर बताएँ? क्या तुम तुम्हारे बारे में क्लियर बता सकते हो? तुम कौन हो, कहाँ से आए, क्यों आए, कहाँ चले जाओगे, किस लिए आए? यह संसार बड़ा रहस्यमय है। तुम अपने बारे में ही नहीं जानते, वह उसके बारे में तुम क्या पूछने का हक है हमें कि तू कौन है। फिर भी अपने हिसाब से उससे बात कर लो और अपने निष्कर्ष निकाल लो कि वह कौन है। वह परमात्मा भी हो सकता है, कोई देवदूत भी हो सकता है, कोई एलियन, कोई आत्मा, कोई भ्रम, कोई कल्पना, कोई जाल, कोई सुप्रीम, कोई कुछ भी। दोस्तों, वह मेरा प्रेमी अद्भुत है। आप उसको कुछ भी मानना, मैं जो मानता हूँ, जो मानता हूँ उसका आज का संदेश उसने कहा, मंगल मंगल सुन, जरा सुन। अब मैं इसको एक आध मिनट में थोड़ा दोबारा बता देता हूँ आपको। एक नंबर, अट्ठास करते उल्टे दिमाग वाले हुक्मरानों का देखो अब नाश हो जाएगा। ये अपने सेवकों को ही गर्मी में सड़कों पर हजारों किलोमीटर के सफ़र पर भूख प्यास से तड़फा तड़फा कर मार डालते हैं। ये किसी के नहीं हो सकते, ये किसी के नहीं हो सकते, तो ये इनका भी कोई नहीं होगा। ये भी ऐसे ही भयानक अंजाम को पहुंचेंगे। इसे कोई नहीं रोक सकता। ये संसार का नियम है, करोगे जो भरोगे, इधर करो और इधर पाओ। इन ऊंच नीचता असमानता छुआछूत करने वाले फैलाने वालों का और निरीह जीवों को मारकर खाने वालों का तो भयानक अंजाम होता ही है होगा। इस अरुण सारण को जो तुम्हारा प्रेमी है, मेरा भी प्रेमी है, इसके सब दुख दूर होंगे। दोस्तों, हम मानते हैं ये भगवान की वाणी है, हमारे कानों में पड़ने वाले ये परमात्मा के शब्द हैं। देखो कहीं ऐसा नहीं हो कि ये सचमुच में परमात्मा के शब्द हों और ये सही हो जाएं और आप कहोगे कि ये भ्रम है, कल्पना है, ये बात झूठी निकल जाए और आपका कोई नुकसान हो जाए।
हमने उस परमात्मा को, उस देवदूत को पलट कर कहा कि हे भाई साहब, जरा इन पर दया करो, ये नहीं जानते ये क्या कर रहे हैं। ऐसा है इनका भयानक नाश की जगह क्या तुम इतने ही इतने ही बलवान हो, क्या तुम इनका दिमाग सही नहीं कर सकते? इनको सद्बुद्धि नहीं दे सकते? इनको सद्बुद्धि दे दो, इनका थोड़ा बचाव कर दो, गलतियाँ हो जाती हैं। उसने कहा, मंगल इनको क्या सद सद्बुद्धि दे, ये अपने को भगवान का भी भगवान समझते हैं, ये अपने सामने किसी को कुछ नहीं समझते। ये क्या कोई भी कोई भी यदि अपनी गलतियों को माने, उनका पश्चाताप करे और आगे से ऐसा नहीं करने का प्रण ले, तो किसी का भी बचाव हो सकता है, दंड कम भी हो सकता है। लेकिन जो कर दिए उनका तो भोग भोगना ही पड़ेगा। चलो इन अट्ठास करते हुक्मरानों से पूछ लो, इनसे पूछ लो कि क्या तुमने ईवीएम में गड़बड़ी नहीं करी? तुम्हारा क्या रोल था पुलवामा में और बहुत सी चीज़ों में? तुमने इनकी इंक्वायरी क्यों नहीं कराई? इसी से पता चलता है कि तुम कितने पानियों में भाई, पानी में हो भाई। मंगल इनको माफ़ नहीं किया जा सकता। अभी भी चाहें तो इनको बोल देना, इंक्वायरी कराएँ, कम से कम थ्री डायमेंशनल कराएँ, फोर डायमेंशनल कराएँ, जो पहले बोला जा चुका है। ये क्या पब्लिक पर गज कहर ढाते हैं, इनको छुपने को जगह नहीं मिलती मिलेगी, इनको भागने को समय नहीं मिलेगा, इनकी चिंदी चिंदी बिखर जाएगी। मैंने कि भाई परमात्मा मैं क्या करूं, मैं तो तुम सबके बीच खड़ा हूं, इधर ये सारे लोग, सारी दुनिया, इधर तू और इधर मैं, बीच में पिसता हूँ। मैं तो अपना मैसेज दे देता हूँ।
देखो, आज स्वतंत्रता दिवस है। अरे भाई, थोड़ी बहुत शर्म करना। क्या सचमुच में इस देश के 135 करोड़ लोगों के आप बादशाह हो? थोड़ी बहुत तो शर्म दिखाओ। अरे फर्जी डिग्री है तो उसका, उसकी माफ़ी मांग लो कि गलती हो गई, इससे क्या फ़र्क पड़ता है। देखो, सा एक सौ सारे लोगों की आत्माएँ इस लाल किले में बसती हैं। इसकी प्राचीर से ये ये संदेश प्रसारित मत करना, थोड़ी बहुत शर्म करना। देखो, भगवान की जाने कैसी कुमेहरबानी हो जाए, उसकी कुदृष्टि हो जाए। उसने भाई जैसा कहा मैंने कह दिया। मैंने कही परमात्मा मुझे तो ये संदेश प्रसारित करते भी डर लगता है, तुम देख लेना। दोस्तों, ये उसकी दुनिया है, ये सारा संसार देखो उसने बनाया, ये नदी, ये झरने, ये अटखेलिया करते हर चीज़, ये बच्चे, जरा ये सोचो, माँ के पेट में बच्चा वो कैसे कैसे रहता है, उसको कैसे पोषण मिलता है, उसको जरा सोचो तो सही। और आप ज़्यादा सोचते सोचते जाएंगे तो वह परमात्मा आपको खड़ा खड़ा मिलेगा। उस अंडे के पानी में कौन सारा ये पैदा कर देता है। तुम कहते हो भाई ये तो डीएनए डीएनए करता है। भाई ये डीएनए डीएनए को किसने किया? वह इंटेलिजेंस, वह देवी शक्ति को याद करो, उसके सामने माफ़ी मांग लो। भयानक भयानक कांड दुनिया में ऐसे नहीं होते। जब चेतावनी सुनते सुनते भी लोग नहीं मानते तो ऐसा हो जाता है। आज का यही संदेश था, हमने आपको बता दिया। वीडियो लंबा नहीं करेंगे। उसने कहा मंगल मंगल जरा सुनिए, संदेश प्रसारित कर दे। इन अट्ठास करते उल्टे दिमाग वाले हुक्मरानों का नाश हो जाएगा। अपने सेवकों को एक गर्मी में सड़कों पर हजारों किलोमीटर के सफ़र पर भूखे प्यासों को इन्होंने तड़फा तड़फा कर मार डाला और इनके जरा भी जरा भी पश्चाताप नहीं है। इन लोगों का अंजाम तो भयानक होगा। इन ऊंच नीच असमानता छुआछूत फैलाते करने वालों का और निरीह जीवों का काट कर मांस खाने वालों को भी भयानक कष्ट होंगे, होते रहते हैं। इनको पता नहीं चलता कि ये कष्ट किस बात का हो रहा है। इस अरुण सारण को जो तुम्हारा प्रेमी है तो मेरा प्रेमी है, इसके सारे दुख दूर हो। दोस्तों, उसने मुझे मैसेज दिया, मैंने आपको दे दिया। आज इतना ही। जय हिंद, जय भारत।